सलाम नमस्ते सस्रियकाल, कौन बैंक में काम करना नहीं चाहता, अभी SBI ने नौकरिया निकालने के बाद जो उनकी सेलरी होगी वो 76,000 से उपर होगी और क्या क्या उन पदों पे जाने के लिए आपको क्या के डॉकिमेंट चाहिए वो सब चीजे में आज की निउस में आपको बताने जा रही हूँ, मैं खुशी आपका स्वागत करती हूँ हेजजे निउस में SPI हमाई देश का सबसे बड़ा बैंक है और उस बैंक में नौकरी पाने के लिए बहुत सरे लोग ट्राई करते रहते हैं और एक्जाम देते हैं और वहां के बैंक के एक्जाम देते हैं कुछ लोगों से वो एक्जाम से क्लियर नहीं हो पाते हैं पर कुछ लोगों के क्लिय नहीं हुए है वो फिर दुबारा से ट्राई कर सकते क्योंकि SBI ने फिर दुबारा से नौकरिया निकाली है तो चलिए जानते हैं कि वो कौन-कौन से पद है जिन पर नौकरिया निकल रही है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने S.C.O. और डिप्टी जर्नल मानेजर के पदो पर नौकरिया निकाली है और इसको अपलाई करने के लिए आपके पास 12 अगस्त 2019 का समय है इन फर्म को फिलप करने के लिए आपको S.B.I. की वेवसेट पे जाना पड़ेगा. S.B.I. की वेवसेट है sbi.co.in और वहाँ पर आपको फिलप करने के बाद वहाँ से आपको सलेक्ट किया जाएगा और सलेक्ट करने के बाद आपको इंट्रव्यू के लिए बुलाय जाए या CE होना चाहिए आपके पास उतनी study होनी चाहिए और उसके बाद ही आप ये form fill up कर सकते हो और उसे interview के लिए जा सकते हो SEO पद पे आपको post होने के लिए आपकी age 45 से कम होनी चाहिए और बाकी पदों पे पोस्ट होने के लिए आपकी age 35 से कम होनी चाहिए और SBI को employees की ज़रूरत है 76 Dipty Journal Manager के पदों पर select हो कि 68 से 76 तक उनकी salary होगी और बाकी पदों की salary कम से कम 42,000 से लेके 51,000 तक रहेगी So guys आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें comment box में comment करके ज़रूर बताइए और अगर आप भी apply करना चाहते हैं तो आपका last समय 12 अगस्त है तो आप जाके उनकी website पे apply कर सकते हो और अगर आपके पास होती है तो आपको apply करना बहुत ही जादा जरूरी आप कर सकते हो और करने के बाद शाहिद आपको नौकरी भी मिल जाए अगर आज की न्यूज अच्छी लगी तो प्लीस जाती जाते एक comment ठोकते हो ज़रूर जाए और साथ के साथ एक like ठोकते हो भी ज़रूर जाए और अगर अभी तक भी आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जल्दी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लि थैंक्स वर वाचिंग एटदे नियूज